नेट्फिक्स जो कम्पनी एक टाइम पे OTT प्रेटफॉम पे राज किया करती थी आज उस कम्पनी ने 2 लेक्स से ज्यादा सब्सक्राइबर्स को खो दिया लेकिन ऐसा क्यूं हुआ तो ये कहानी शुरू होती है 1997 में जब अतिरा नाम की कम्पनी को रेशनल सौफ्टवेर 700 मि सब्सक्राइब करती है 29 ओगस्ट 1997 रेट हैस्टिंग मार्क रिडॉस के साथ मिलकर नेट्फिक्स की शुरूआत करते हैं 30 एंप्लोई और 925 डिवीडी के साथ नेट्फिक्स नेट्फिक्स.com इस दुने की पहली डिवीडी रेंटल कम्पनी बनती है शुरूआत में एमेज नेट्फिक्स को ब्लोकबस्टर से बहुत ज्यादा कंपेटिशन मिल रहा था बट इसकी एक बहुत बड़ी कमी थी इसका 16 परसेंट रेवेन्यू लेट फीस से आता था स्ट्रीमिंग स्टार्ट करी और इस वज़े से नेट्फिक्स की तकदीरी बदल गई फिर उन्होंने डेटा एनलिसिस के उपर मिलियंस ओफ डॉलर्स खर्च करें फिर 2013 में नेट्फिक्स ने अपना खुद का प्रड़क्शन हाउस सेट अप किया मार्केट में नेट्फिक बट अब नेट्फिक्स को बहुत अच्छा कंपेशन मिल रहा है और लास्ट छे महिने से इसका शेर 370 परसंट डाउन चल रहा है आज नेट्फिक्स के सामने ये दो बड़े थ्रेट्स हैं पॉस्ट इस डिस्रिबूशन नेट्वर्क था और वेसा ही नेट्वर्क आज डि से ज्यादा सरप्लस केश होता है यानि यही सेम चीज़ एच्बियों टेलिवीजन के ठू करता है ओटिटी पे आने से पहले ही अपना प्रॉफिट बूग कर लेता है अब इससे नेट्फिक्स को क्या खत्रा है में ध्रेट है डिजनी के पास डिजनी प्लस होट स्टार है और एच्बियों के पास एच्बियों मेक्स एक टाइम पर यहाउग एन लोग नेच्फ्लीक्स को अपना कंटेंड बेचा करते थे आज वही सब अपने खुदके चनल पे डॉप्रेट के चनल के बहुत अच्छा कंप्पूइशन दे रहे हैं अब नेच्फ्ल Ils को अच्छा कर रहा है through Amazon Prime और इस वजह से Netflix का शेर दिन बदिन नीचे गीता जा रहा है Now it's time for a business lesson. First is kill or renovate your USB to keep the company alive जैसे Netflix ने DVD rental से लेके online streaming तक अपनी company को renovate किया बट अब जमाना वदल चुका है और Netflix को अपनी USB चेंज करनी ही पड़ेगी Second always keep more than one stream of income Netflix के पास बहुत अच्छा time था अपने profit को अलग अलग तरीके से बढ़ाने का और income of source को change करने का बट उन्होंने ऐसा नहीं किया वो पहले से subscription based model पे काम करते थे इस company के रूपने का ये एक बहुत बढ़ा reason बन सकता है So I hope you guys like this case study, stay tuned for the next one and don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon